हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? सब चकाचक, वेरी गुड। दोस्तों आज हम लोग exercise seven पॉइंट टेन को आगे कंटिन्यू करते हैं। बच्चों वन से लेकर फाइव तक सारे क्वेश्चन आपको बता दिए, समझ में आ गए ना अच्छे से? Very good. तो चलो बच्चों आज क्वेश्चन नंबर सिक्स से कंटिन्यू करते हैं, ठीक है? तो भैया निकालो कॉपी पेन। देखो <clears throat> इसमें देखो बच्चों हमें क्या करना है। देखो ये सब बच्चों कितने सरल सवाल है, आप सब लोग इसको लगा चुके हो, बस अब इसमें लिमिट अप्लाई कर दो, करना तो वैसा ही है, कुछ नया तो है नहीं, ठीक है। तो देखो ध्यान से हम क्या करेंगे, इसको पहले कैसे सॉल्व करेंगे ध्यान से देखिए। इसको ऐसे लिखते हैं limit zero to two one upon, अच्छा देखो इस क्वेश्चन में देखो मैं इस फोर को पहले लिख रहा हूं, फिर ये माइनस एक्स स्क्वायर और ये प्लस एक्स ऐसे दिया हुआ है। तो एक काम करें, यहाँ माइनस कॉमन ले लेते हैं। तो जैसे ही आप माइनस कॉमन लोगे तो बच्चों यहाँ पर ये ऐसे माइनस लग जाएगा, है ना। आप चेक करो, minus x square minus minus plus x, ऐसे आएगा कि नहीं आएगा, ठीक। अच्छा अब देखो बच्चों ये वही कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड पढ़ा हुआ है आप सबने, तो क्या करेंगे इसमें हम लिमिट जीरो से two d x four minus क्या लिखेंगे इसको बच्चों, देखो इसको बनाएंगे ना कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड से, तो देखो x square minus two x, क्यों? क्योंकि फार्मूला हमने पढ़ा है ना ये वाला, a square minus two a b plus b square, तो ये क्या होता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ऐसे होता है, ठीक। तो वही चीज हम यहाँ पे बनाना चाहते हैं, तो a square minus two a, अब मैं बताऊं यहाँ पे क्या लिखूं कि मेरा आंसर सिर्फ x आए, मैं यहाँ पे क्या लिखूं, तो बच्चों यहाँ पे हम वन बाई टू लिखें, वन बाई देखो देखो टू से टू कट जाएगा, खाली x बचेगा, है ना। तो ये हमारा समझो b हो गया। अब क्या होता है b square, तो b का स्क्वायर यानी वन बाई टू का स्क्वायर कितना होता है वन बाई फोर, तो एक बार प्लस करो एक बार माइनस करो। बोलो ये कहानी समझ में आ गई इतनी, ठीक है। अब देखो ध्यान से, अब यहां से बच्चों यहां तक देखो, इतना इतना तो ये फार्मूला ही बनना है, फार्मूला बनना है कि नहीं बनना है, चेक करो आप ध्यान से, किसका x minus one by two का होल स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा लिमिट जीरो से two d x upon four minus क्या बन गया, ये फार्मूला बन गया काहे का x minus one upon two इसका होल स्क्वायर, और ये माइनस वन बाई फोर बच गया, माइनस वन बाई फोर, इसको ऐसे लिख दिया हमने। इतना क्लियर है। अब देखो बच्चों लिमिट जीरो से टू डी एक्स अपॉन, अब देखो मैं क्या कर रहा हूं, ये माइनस अंदर मल्टीप्लाई कर रहा हूं, तो यहाँ पे माइनस हो जाएगा और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो देखो ये ऐसे हो जाएगा फोर plus one by four इसको अलग कर लिया और minus x minus one by two इसको अलग कर दिया ऐसे। इतना क्लियर है। अब इसको सॉल्व करो, इसके नीचे वन है ना, एल सी एम लो तो कितना आएगा ये लिमिट जीरो से टू डी एक्स अपॉन यहाँ कितना आएगा, ये इसको साइड में थोड़ा लिख देते हैं, ठीक है, यहाँ कर देते हैं, तो ये कितना आएगा लिमिट जीरो से two d x upon four four जा सिक्सटीन प्लस वन सेवनटीन, तो ये बच्चों हो जाएगा seventeen upon four minus x minus one by two इसका होल स्क्वायर। बोलो इतना समझ में आया। अब बच्चों एक चीज बताओ, यहाँ पे देखो ध्यान से, ध्यान से देखना, ये सेवनटीन अपॉन फोर दिया हुआ है, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ लिमिट जीरो से टू, ये तो एज it is रहा dx, नीचे देखो सेवनटीन अपॉन फोर को ऐसे लिखते हैं रूट सेवनटीन अपॉन टू इसका होल स्क्वायर, ऐसे यही चीज तो आएगी, और बाकी जो बचा हुआ आप ऐसे लिख दो x minus one by two इसका होल स्क्वायर। ठीक है, इतनी कहानी समझ में आई, बोलो हाँ या ना। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसको आप नोट कर लेना ना, मैं इसको हटा देता हूं। आगे देखो ध्यान से, अब देखो बच्चों बस इसमें हमें फॉर्मूला अप्लाई करना है और बस सॉल्व कर देना है। ठीक है, अच्छा अब एक चीज देखो बच्चों, जो ये चीज दी ना x minus one by two, यहां पे ध्यान से देखो मैं क्या करता हूं x minus one by two two को t late कर लेता हूं, ये जो दिया हुआ ना यहां पे ऐसे लिख लेते हैं let x minus one by two is equal to t, तो ये कितना हो जाएगा x का तो वन हो जाएगा, वन बाई टू का जीरो और t का d by D x कितना आएगा d t by d x, तो dx इधर भेज दो तो ये ऐसे हो गया dx बराबर dt। बोलो ये कहानी समझ में आई। अच्छा दूसरी चीज मैंने क्या बताया था कि जब हम t late करते हैं तो लिमिट भी t के हिसाब से ही चलती है, तो ये बात याद रखना। जैसे देखो यहाँ पर x minus one by two बराबर t है, तो एक बार यहाँ पे टू रखेंगे x की जगह पर, क्योंकि अब लिमिट बदलेगी ना, तो x की जगह पर टू लिखो यहाँ पर, तो कितना हो जाएगा टू टू जा four minus one three upon two. तो जब x to है, जब x to होता है तो t की वैल्यू कितनी आती है थ्री अपॉन टू आती है। ठीक, अच्छा दूसरी बार में क्या लिखना है जीरो, तो zero minus one by two करेंगे तो तो ये यही आएगा माइनस वन बाई टू। ठीक है ना, तो इस तरह से लिमिट चेंज कर लेना, भूलना नहीं। अब यहां पर आ जाओ, तो ये हो गया बच्चों dx की जगह पे आ गया dt, है ना, और रूट सेवनटीन अपॉन टू ये तो एज it is रहा, ठीक है भाई। अच्छा, और इसकी जगह पर कितना हो गया t, और ये स्क्वायर था तो स्क्वायर लगा दो ऐसे, ठीक। अब यहां पर देखो बच्चों एक फार्मूला बनना है, अगर आपको थोड़ा सा भी ध्यान है तो अब आप तरह से इसको सॉल्व कर दोगे। क्या देखो, एक फार्मूला हमने पढ़ा है one upon a square minus x square, इसका integration क्या होता था, याद आ रहा है? One upon two a log a plus x upon a minus x, याद आया? तो यही फार्मूला यहाँ पे लग रहा है, a की जगह पर ये है, x की जगह पर t है, तो फार्मूला लगा दो, बस सॉल्व करो। तो ये हो जाएगा one upon one upon two a, a ये पूरा है तो यहाँ पे लिखते हैं रूट सेवनटीन अपॉन टू, फिर लॉग a plus x, तो a की जगह लिखेंगे root seventeen upon two plus x की जगह पर t upon root seventeen upon two minus x यानी माइनस टी, ठीक है। अच्छा, इस पूरे की लिमिट कितनी है, यहां से लिख देते हैं, इस पूरे की लिमिट कितनी है थ्री अपॉन टू और इधर है माइनस वन अपॉन टू, ठीक है। अच्छा, अब देखो बच्चों, ये टू से टू कैंसिल हो गया, यहां कितना बचा one upon root seventeen log, इसको भी देखो सॉल्व कर लें, इसके नीचे वन है ना, जैसे t है यार, इसके नीचे वन है, एल सी एम लोगे तो कितना आएगा root seventeen plus two t, है ना, तो ऐसे हो जाएगा root seventeen plus two t upon two. वही कहानी नीचे भी देखो, यहां पर भी तो वही होगा, root seventeen minus two t upon two. इतना क्लियर है? लिमिट कितनी है थ्री बाई टू और इधर माइनस वन बाई टू। अब देखो ये टू से तो टू खत्म हो गया, हो गया कि नहीं हो गया? अब जो बचा इसको सिर्फ थोड़ा सा सॉल्व कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। ये मिटा दूं, अब देखो ध्यान से, अब यहां पर सिर्फ कैलकुलेशन करनी है, ठीक है, थोड़ी सी कैलकुलेशन है और कुछ नहीं। देखो यहां पर कितना आया, one upon root seventeen log कितना है बच्चों ये root seventeen plus two t upon root seventeen minus two t, और लिमिट कहाँ से है माइनस वन बाई टू से लेकर के थ्री बाई टू तक, ठीक है। अब देखो बच्चों इसमें लिमिट अप्लाई कर दें, कोई दिक्कत, आराम से लिमिट अप्लाई कर दो। जहां पर t है एक बार थ्री बाई टू लिखो, फिर माइनस करके t के बाद माइनस वन बाई टू लिखना है, है ना, limit upper limit minus lower limit. तो इसको हम अप्लाई करते हैं, तो ये कितना आया यहाँ पर, तो इसको ऐसे ही छोड़ दो, one upon root seventeen log, देखो लिमिट अप्लाई करते हैं, पहले लिमिट अप्लाई करते हैं, तो हम यहाँ पे लिखते हैं log root seventeen plus two t, t की जगह कितना लिखा थ्री अपॉन टू, है ना, अपॉन यहां पर भी आ जाओ root seventeen minus two into three upon two, ये इतना हो गया, ठीक। फिर माइनस लॉग, अब कितना लिखेंगे, t की जगह पे माइनस वन बाई टू लिखेंगे, तो यहाँ पे लिख लेते हैं root seventeen minus log root seventeen plus two into minus one by two, है ना, ये याद रहेगा। अच्छा, और नीचे root seventeen minus two into one by two, ठीक है, ये लिमिट अप्लाई कर दी, एक बार ये एक बार ये, ओके। तो बस अब बच्चों देखो इसको सॉल्व करते हैं, ये वाला हटा दें इधर से, ठीक है, जो बचा इसको बस सॉल्व कर लो, खटाखट आंसर आ जाएगा। देखो ध्यान से, ये कितना हो गया, अब देखो यहाँ ये टू से टू खत्म, यहाँ भी ये टू से टू खत्म, जो बचा इसको लिखो, कितना बचा one upon root seventeen log, यहाँ कितना बचा root seventeen plus three, root seventeen plus three upon root seventeen minus three, ये हो गया। यहां आते हैं माइनस लॉग, यहां भी देखो ये टू से टू खत्म तो कितना आया रूट सेवनटीन और माइनस वन, और यहाँ पे भी टू से टू खत्म तो माइनस माइनस प्लस, तो यानी रूट सेवनटीन प्लस वन। इतना क्लियर है। अब देखो बच्चों हमने एक लॉग की प्रॉपर्टी पढ़ी है क्या, log m minus log n, ये पढ़ा है ना, देखो यहाँ पे log m minus log n, तो ये क्या हो जाता है log m upon n, ऐसे डिवाइड में हो जाता है। तो समझो log m minus log n, तो इसको सॉल्व करो तो कितना आएगा one upon root seventeen log m बटे एन, तो m देखो ये पूरा m है, ये पूरा m है, तो यहाँ पे ऐसा लिख देते हैं हम, है ना, इसको थोड़ा संभाल के लिखना, root seventeen plus three upon root seventeen minus three upon ये पूरा जाएगा root seventeen minus one upon root seventeen plus one, ठीक है, रूट सेवनटीन प्लस वन, इतना क्लियर है, ठीक। अब बस इसको रेसिप्रोकल करो, थोड़ा सा कैलकुलेशन है, उसको सॉल्व करो, आंसर आ जाएगा खटाखट, क्या दिक्कत है इसमें। तो देखो ये कितना हो जाएगा, यहां ध्यान से देखो, ये तो एज it is रहा one upon root seventeen log, यहां पर देखना, देखो ये तो ऐसे लिखेंगे ना हम, root seventeen plus three upon root seventeen minus three into, देखो ये पलट जाएगा ना, रेसिप्रोकल हो जाएगा ना, तो ऐसे हो जाएगा root seventeen plus one upon root seventeen minus one. इतनी बात समझ में आई। अब बस इसको मल्टीप्लाई कर दो नॉर्मल जैसे करते हैं, तो one upon root seventeen log, ध्यान से देखो रूट सेवनटीन को रूट सेवनटीन से करोगे तो सेवनटीन आएगा, आएगा कि नहीं आएगा सेवनटीन। फिर रूट सेवनटीन का वन से हुआ तो रूट सेवनटीन ही रहा, फिर थ्री को रूट सेवनटीन से किया तो आया थ्री रूट सेवनटीन, फिर थ्री को वन से किया तो थ्री आ गया।
इतना क्लियर है? वही चीज नीचे रूट सेवनटीन को रूट सेवनटीन से किया तो सेवनटीन, फिर माइनस रूट सेवनटीन, फिर माइनस थ्री को इससे किया तो आया माइनस थ्री रूट सेवनटीन, फिर माइनस थ्री को माइनस वन से करोगे तो प्लस थ्री आएगा। ठीक है, तो ये कितना हो गया one upon root seventeen log seventeen plus three twenty, three root seventeen और वन रूट सेवनटीन, तो ये हो गया फोर रूट सेवनटीन अपॉन यहाँ पे देखो सत्रह और तीन बीस और माइनस माइनस ये प्लस, तो ये हो गया फोर रूट सेवनटीन। इतनी बात समझ में आ गई? अच्छा, अब फिलहाल आप इसको यहां तक भी छोड़ देते हो तब भी सही है, लेकिन थोड़ा और सॉल्व हो सकता है तो कर लो, क्या दिक्कत है। तो ये कितना हुआ बच्चों, one upon root seventeen log, देखो ऊपर फोर कॉमन हो सकता है तो फोर कॉमन लूंगा तो यहाँ कितना बचेगा फाइव प्लस रूट सेवनटीन, और वही चीज नीचे भी फोर कॉमन लिया तो यहाँ कितना बचा फाइव माइनस रूट सेवनटीन। बोलो इतनी बात समझ में आई? ठीक है, अब देखो यहां ध्यान से देखो, ये कितना हो गया, यहां पर ये फोर से फोर खत्म, ठीक। अब जो बचा इसको लिख लो, ठीक है, ये मिटा दो उधर वाला, मेरे साथ साथ नोट भी करते रहा करो या फटाफट स्क्रीनशॉट ले लिया करो, ठीक है। अब देखो बस कैलकुलेशन बहुत है थोड़ी क्वेश्चन में, है ना, और कुछ नहीं है, तो जब तक सॉल्व होता है तब तक कर लो। One upon root seventeen log, अब यहां पे देखो कितना बचा, यहां बचा five plus root seventeen upon five minus root seventeen. तो एक काम करें, मैं फाइव देखो इसके कॉन्जुगेट से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ये सब सीखा है ना आपने, तो इसी का उल्टा यानी फाइव प्लस रूट सेवनटीन और यहाँ भी फाइव प्लस रूट सेवनटीन, इससे मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये कितना आया one upon root seventeen log, यहाँ देखो ये तो दोनों एक जैसे है ना, तो होल स्क्वायर बन जाएगा ऐसे, फाइव प्लस रूट सेवनटीन का होल स्क्वायर, और नीचे देखो a minus b a plus b, क्या फार्मूला होता है a minus b a plus b का, a square minus b square, तो हम यहाँ पे फार्मूला लगा सकते हैं ऐसे a square minus b square, ठीक है। और ऊपर फार्मूला कौन सा लगेगा, a plus B का होल स्क्वायर, तो इसको सॉल्व कर दो, one upon root seventeen log कितना आया ये ए स्क्वायर यानी फाइव का square twenty five plus b square, root seventeen का स्क्वायर करेंगे तो रूट कट जाएगा, सेवनटीन आएगा, फिर टू ए बी तो टू फाइव ज़ा टेन Ten root seventeen, ten root seventeen, और नीचे कितना हो गया पांच का स्क्वायर पच्चीस, और ये रूट हट गया तो यहाँ बचा सत्रह। ठीक, तो पच्चीस में से सत्रह गया, कितना बचा आठ, तो यहाँ पे डायरेक्ट लिख दें आठ, समझ गए। पच्चीस और सत्रह इन दोनों को जोड़ो तो ये हो गया फोर्टी टू, समझ गए ना, ये हो गया फोर्टी टू। अब देखो ऊपर देखो बच्चों टू कॉमन हो सकता है तो टू कॉमन कर लो, ठीक है। तो ध्यान से देखो वन अपॉन रूट सेवनटीन, ध्यान से देखो यहाँ पर मैंने ऊपर टू कॉमन किया तो टू कॉमन किया तो यहाँ बचेगा ट्वेंटी वन और यहाँ बचेगा फाइव रूट सेवनटीन, ऐसे बचेगा, और नीचे कितना बचेगा एट, ठीक है। और टू से इसको काटोगे तो यहाँ कितना आएगा फोर आएगा, ठीक। तो ये समझ गए कि नहीं समझ गए, ठीक है। चलो तो ये नोट हो गया आपका, बस ये आपका लास्ट स्टेप, ये क्या हुआ आंसर हो गया, ठीक है। बस देखो इस क्वेश्चन में क्या था, तो बहुत आसान, सिर्फ कैलकुलेशन थोड़ी सी थी। तो ये कितना हो गया one upon root seventeen log कितना आया twenty one plus five root seventeen divided by four, तो ये आपका आंसर हो गया। बोलो समझ में आया, ठीक है। बस कैलकुलेशन करते जाओ आराम से, कभी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ठीक है। अब देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवन, इसमें भी देखो वही कहानी है, है ना, सेम टू सेम। तो लिमिट कितनी है माइनस वन से वन डी एक्स अपॉन, यहां पर देखो मैं इसको ऐसे लिख रहा हूं x square plus two x, ये जो है ना फाइव, देखो फाइव को ऐसे लिखते हैं वन प्लस फोर, ऐसे लिख सकता हूँ, ठीक। अच्छा अब यहाँ पे आप एक चीज देखो, केवल इतना पार्ट देखो, ये ऐसे बनना है एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, भैया आप इसको ओपन करो तो क्या आएगा x square plus two x plus one, यही चीज आएगी, ठीक। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं limit minus one to one d x, इसकी जगह पे क्या लिख सकते हैं एक्स प्लस वन इसका होल स्क्वायर प्लस फोर, ठीक। अच्छा फोर को क्या लिख सकते हैं, फोर को टू का स्क्वायर लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना, ठीक। अब देखो बच्चों इसको मान लो t, आराम से बन गया ये तो, तो यहां पर लिख लेते हैं let let x plus one is equal to t, तो ये कितना आ जाएगा पता है ना, इसको सॉल्व करोगे तो ये ऐसे आएगा डी एक्स बराबर डी टी, ठीक है। चलो आगे सॉल्व करते हैं। अब देखो ध्यान से, ये कितना हो गया इधर यहाँ पे देखो इसको हम ऐसा लिखते हैं लिमिट माइनस, अच्छा एक चीज और देखो मैंने क्या बताया है, जब जब t मानते हैं तो लिमिट भी बदल जाती है। तो यहाँ पर देखो x की जगह पे वन लिखो तो वन प्लस वन टू, तो जब x one है तो t कितना हो जाएगा, यहाँ पर टू हो जाएगा, हो जाएगा ना। x की जगह वन लिखना, वन प्लस वन ये वन दिया। अच्छा दूसरी बार में यहाँ माइनस वन लिखना तो minus one plus one zero, तो ये समझ में आई ना बात, ठीक। तो अब dx की जगह पे तो दोस्त हो गया dt, dx की जगह पे आ गया dt upon x plus one की जगह पे आ गया t इसका स्क्वायर और प्लस टू का स्क्वायर, इतना हो गया, ठीक। अब देखो ध्यान से इसमें कौन सा फार्मूला लग रहा है, याद आ रहा है, one upon a square plus x square, ठीक। तो ये क्या हो जाता था, one upon a tan inverse x upon a, ऐसे हो जाता था ना। तो वही फार्मूला यहाँ पे लग रहा है। अब a की जगह पे टू है, x की जगह पे t है, ठीक है दोस्त। तो चलो लिखते हैं, तो कितना आएगा, यहाँ पर लिखते हैं, तो ये हो गया, इसको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूं, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, तो ये कितना आया, वन अपॉन ए, ए की जगह पे हो गया two, tan inverse x upon a, तो x की जगह पे t है और a की जगह पे है टू, और लिमिट कितनी है दोस्त, लिमिट है जीरो से टू, ठीक। तो इसको सॉल्व कर लो, तो one upon two tan inverse, देखो लिमिट अप्लाई करूंगा तो एक बार t की जगह पे क्या लिखूंगा, टू, ऐसे हो गया भैया, t की जगह पे टू लिखा, फिर दूसरी बार में t की जगह पे जीरो लिखो, tan inverse zero upon two, बोलो तो ये तो खत्म, ये तो पूरा खत्म, खाली यही बचा टू से टू काट दो, तो कितना आया one upon two tan inverse one, ऐसे हुआ। अच्छा बच्चों वन किसकी वैल्यू होती है tan में, tan forty five degree की, तो इसको ऐसे लिख सकता हूं, देखो one upon two tan inverse tan forty five को लिख सकते हैं पाई बाई फोर, है ना, फोर्टी फाइव का मतलब होता है पाई बाई फोर, ये सब पता है आप लोगों को, क्लियर है। अब देखो ये tan से tan inverse खत्म, कितना बचा यहाँ पर, ये बचा one upon two into pi by four, इसको मल्टीप्लाई कर दो तो कितना हो जाएगा पाई बाई एट, ये हो गया आंसर। बोलो कोई दिक्कत हो इसको करने में, अच्छे से आ गया ना। अब देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर एट, देखो कितना सरल दे दिया इन्होंने, क्या ध्यान से देखो, इसमें एक कहानी है जो बहुत काम की है, और ये कहानी मैंने आप लोगों को एक्सरसाइज सेवन पॉइंट सिक्स में समझाई थी, अगर आपने एक्सरसाइज सेवन पॉइंट सिक्स अच्छे से पढ़ी है तो ठीक है। चलो ध्यान से देखो वो क्या कहानी है समझते हैं। देखो इस क्वेश्चन में पहली बात देखो, ये तो ऐसे हो गया, वन से टू लिमिट हो गई, इसको आप पहले लिख लो, कोई दिक्कत ऐसे, मतलब तो वही है इसका, one upon x minus one upon two x square d x, ऐसे दिया हुआ। अब एक चीज देखो बच्चों, मैं काम करता हूं ना, ये जो टू एक्स दिख रहा है, टू एक्स, इसको टी मान लेता हूं, लेट टू एक्स बराबर टी, बहुत ध्यान से देखना। तो अब अगर मैं इसका d by D x करूं तो यहाँ क्या आएगा, टू आएगा। भैया इसका d by D x करोगे तो टू आएगा ना, और इसका क्या हो जाएगा, डी टी बटे डी एक्स। तो डी एक्स को उधर भेज दें, डी एक्स को उधर भेज दो, तो डी एक्स को उधर भेजोगे तो टू यहाँ आ जाएगा। इतनी बात समझ में आ गई, ठीक। अच्छा दूसरी चीज मैंने क्या बताई थी, जब जब आप टी मानोगे तो लिमिट भी टी के हिसाब से बदलती है। तो यहाँ पे टू है, यहाँ रखो, x की जगह पे टू लिखो तो टू टू ज़ा फोर, फिर x की जगह पे वन लिखो तो टू इंटू वन टू, ये लिमिट हो गई। अच्छा ये कितना हो गया, e की पावर t, ठीक है। यहाँ पे आओ वन अपॉन एक्स। अब एक चीज देखो बच्चों, यहां से अगर मैं x की वैल्यू निकालूं, ये ऐसे दिया है ना यार, टू एक्स बराबर टी, तो खाली x की वैल्यू क्या होगी, टी अपॉन टू होगी कि नहीं। तो यहाँ x की जगह पे क्या लिख सकता हूं, टी अपॉन टू, ऐसा लिख सकता हूं, minus one upon two x square, तो फिर से इसका स्क्वायर कर दो तो कितना हो जाएगा, टी स्क्वायर अपॉन टू का स्क्वायर कितना होगा, फोर, और dx की जगह पे क्या आ गया, dt upon two, dt upon two, dt upon two. इतना क्लियर है, ठीक है। आगे देखो क्या करेंगे। अब देखो बच्चों, बहुत ध्यान से समझना जो मैं बताने जा रहा हूं, बहुत ध्यान से देखना। यहाँ पर इस टू को तो आप बाहर कर लो पहले, ये ऐसे वन अपॉन टू, लिमिट कितनी है टू से फोर, e की पावर हो गई t। यहाँ पे देखो ये टू ऊपर आ जाएगा तो ऐसे हो जाएगा ये टू अपॉन टी माइनस, यहाँ पे देखो इस टू से इसको काटो तो टू बचा, तो ये भी टू ऊपर आ गया, तो कितना हो गया टू अपॉन टी स्क्वायर, ठीक है, और यहाँ हो गया dt। अच्छा आप देखो ऊपर टू कॉमन है, टू कॉमन कर लो तो ये बाहर हो जाएगा ऐसे, टू अपॉन टू, लिमिट हो गई टू से फोर, यहाँ हो गया e की power t one upon t minus one upon t square d t. अब याद करो बच्चों, मैंने एक चीज बताई थी क्या, ये तो टू से टू हट गया, याद करो एक्सरसाइज सेवन पॉइंट सिक्स में एक फार्मूला बताया था क्या, कि आपको कभी ऐसे मिल जाए e की पावर x है ना, ई एक्स ऐसे मिले, ठीक, और यहाँ पे आपको कोई फंक्शन मिले, फंक्शन, और इधर क्या मिले, तुरंत उसी फंक्शन का d by D x मिल जाए, ठीक, याद आ रहा है कि नहीं। यहाँ ई एक्स होना चाहिए, यहाँ एक फंक्शन और फिर प्लस करके उसका d by D x हो, मतलब उसका डेरिवेटिव हो।
फंक्शन जो भी यहाँ फंक्शन हो इधर डेरिवेटिव हो। तो अगर आप ध्यान से देखें यहाँ पे क्या दिया है, एफ एक्स की जगह है वन अपॉन टी, और अगर मैं कहूँ इसका डी बाई डी एक्स बताओ, वन अपॉन टी का डेरिवेटिव क्या होगा, तो ये हमने सीखा ये होता है minus one upon minus one upon t square, होता है कि नहीं भैया। वन अपॉन एक्स का क्या होता है, minus one upon x square होता है डी बाई डी एक्स, है ना, याद करो डी बाई डी एक्स की बात हो रही है। तो देखो वही चीज यहाँ पे दे रखी है, दे रखी कि नहीं दे रखी है, तो इसका फार्मूला क्या हो जाता था, ये हो जाता था ई एक्स एफ एक्स, याद आया कि नहीं आया, ई एक्स एफ एक्स ऐसे हो जाता था, ठीक। चलो तो वही चीज यहां पर इसका क्या हो जाएगा, ई की पावर टी अपॉन टी, है ना, एफ एक्स क्या है वन अपॉन टी ही तो है, ठीक। तो भैया ये फार्मूला याद रखना बहुत काम का है। तो ये कितना आ जाएगा इसका आंसर, ये हो जाएगा e की पावर टी, एफ एक्स की जगह पे क्या है वन अपॉन टी, ऐसे वन अपॉन टी, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है e की पावर टी अपॉन टी। और बस अब यहाँ पे लिमिट अप्लाई कर दो, कितनी है टू से फोर, ठीक। तो अब एक बार टी की जगह फोर लिखो, एक बार क्या लिखना है टू, तो ऐसे लिखेंगे e की power four upon four minus e की पावर टू अपॉन टू। तो बस सॉल्व हो गया यार। ये e square upon two common लो, अंदर कितना बचा e square upon two minus one, तो ये आपका आंसर हो गया। बोलो समझ में आया ना? बस बच्चों अगर आपको आइडेंटिटी पता होगी तो आप तुरंत सॉल्व कर लोगे, ठीक है। अब बच्चों क्वेश्चन नंबर नाइन पे आते हैं, ठीक। देखो ध्यान से, ये थोड़ा सा बढ़िया सवाल है, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक चीज, ये ऐसे दिख रहा है आपको बच्चों, x minus x की पावर थ्री और इसकी पावर कितनी वन बाई थ्री, ठीक। अच्छा थोड़ी देर के लिए आप ये वन बाई थ्री भूल जाओ, अब ऐसे छोड़ो। अब अगर मैं कहूँ इसमें से x की पावर थ्री कॉमन लेना है, तो यहाँ पर तो x की पावर थ्री है नहीं, तो जो नहीं होता वो डिवाइड में आ जाता है ऐसे x की पावर थ्री, ठीक। और यहाँ पे है तो ये कॉमन हो गया, ठीक। अगर आप इसको अंदर मल्टीप्लाई करो आपको फिर यही मिलेगा, चाहे आप चेक करो, अंदर मल्टीप्लाई करो तो ऐसे हो जाएगा x की पावर फोर अपॉन x की पावर थ्री और ये x की पावर थ्री, तो देखो ये कट गया तो कितना मिला x minus x की पावर थ्री, मिला कि नहीं मिला, वही चीज। तो कहानी समझ में आई कि नहीं आई? तो इसमें से हमने क्या किया, कॉमन ले लिया, क्या कॉमन ले लिया, x की पावर थ्री, ठीक, कॉमन लिया। अच्छा अब यहाँ पे वन अपॉन थ्री भी है बच्चों, वन अपॉन थ्री, तो इधर क्या हो जाएगा इंटू वन अपॉन थ्री भी हो जाएगा। कहानी समझ में आ गई ना, ठीक। तो क्या लिखेंगे हम यहाँ पर, लिमिट वन अपॉन थ्री से वन, इसमें से हमने क्या कॉमन लिया, x की पावर थ्री, और इसके साथ में ये भी चल रहा है होल में है ना वन अपॉन थ्री, तो यहाँ अंदर क्या बचेगा, अभी मैंने बताया ये बचेगा x upon x की पावर थ्री माइनस वन, और इस पूरे की पावर कितनी हो गई वन अपॉन थ्री, ठीक है। इसको हटा दूं, चलो अब देखो ध्यान से, डिवाइडेड बाय कितना है, x की पावर फोर। अब देखो दोस्त ये थ्री से थ्री कट गया, यहाँ पावर वन है ना तो इससे ये कट गया तो टू बचा, तो ये लिमिट हो गई वन अपॉन थ्री से वन। यहाँ कितना आएगा x, यहाँ कितना बचा one upon x square minus one, और इस पूरे की पावर कितनी है one upon three divided by x की पावर फोर। अब देखो ये एक कट गया होगा यहाँ पर, तो जो बचा उसको लिख लो, कितना बचा, limit one upon three to one, one upon x square minus one और इसकी पावर वन अपॉन थ्री, और यहाँ कितना आया x upon three, sorry x की पावर थ्री, ये था ना, चार थे ना तो तीन बच गए। अच्छा अब देखो इसको करेंगे कैसे, तो फिर वही चीज, इसको t मान लेते हैं, ये जो दिया ना let one upon x square बराबर t, ठीक है ना, समझ में आ रहा है कि नहीं। अच्छा देखो इसको जब ऊपर ले जाओगे तो ऐसे हो जाएगा x की पावर माइनस टू बराबर t। अब इसका डेरिवेटिव क्या होगा, d by D x, तो ये टू आगे आएगा ऐसे और इसमें वन कम कर दो, ठीक, तो माइनस टू और माइनस वन माइनस थ्री हो जाएगा, तो ये हो गया माइनस थ्री, यहाँ पे आ गया d t upon d x. तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं minus two upon x cube is equal to d t upon d x, ठीक। अब देखो डी एक्स की वैल्यू निकालो तो ये ऐसे हो जाएगा, डी एक्स इधर आ गया, ये इधर चला गया ऐसे, x cube d t upon minus two. इतनी बात समझ में आई, ठीक है। अब इसको यहाँ पे अप्लाई कर दो, बस सॉल्व हो जाएगा। तो देखो अच्छा एक चीज और क्या बताया मैंने, जब जब यहाँ पे t put करते हैं लिमिट भी t के हिसाब से बदलती है, है ना, तो ये भी याद रखना। तो बताओ यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे x की जगह वन लिखो, वन का स्क्वायर भी वन, तो वन अपॉन वन, तो ये हो गया वन, ठीक है। लिमिट कितनी हो गई, ये वन हो गई। यहाँ पे x की जगह पे वन अपॉन थ्री लिखो, देखो मैं लिख के दिखाता हूँ, वन अपॉन थ्री इसका स्क्वायर, तो इसका स्क्वायर करोगे तो कितना आएगा वन अपॉन नाइन, तो नाइन ऊपर आ जाएगा, तो ये नाइन ऐसे हो गया, ठीक है। चलो तो लिमिट बदल गई। अब यहाँ पर वन अपॉन एक्स स्क्वायर की जगह पर तो हो गया t minus one, ठीक है, और इसकी पावर वन अपॉन थ्री, ठीक। नीचे कितना है एक्स क्यूब, ऐसा ही रहा एक्स क्यूब, और dx, इधर dx भी था ना दोस्त, dx यहाँ भी लिख लो dx dx, ठीक है। तो dx की जगह पे क्या लिखेंगे, dx की जगह पे लिखेंगे x की पावर थ्री, यहाँ पे लिख देता हूँ इंटू में x की पावर थ्री upon minus two d t, ऐसे हो गया ना। तो देखो ये ये खत्म, माइनस टू को बाहर कर लो, माइनस टू को बाहर कर दो, तो ऐसे हो गया minus one upon two, limit हो गई नाइन से वन, यहाँ कितना आया t minus one और इसकी power one by three d t. इतना क्लियर है। अब बस बच्चों उसको क्या करना है, इंटीग्रेट करना है। तो इंटीग्रेट क्या करते हैं, ऊपर भी प्लस वन इधर भी प्लस वन, तो कितना हो जाएगा ये minus one upon two t minus one t minus one, इसकी पावर कितनी हो गई वन अपॉन थ्री, इधर भी प्लस वन करो और one upon three plus one इधर भी करो, और लिमिट कितनी है नाइन से वन। बोलो इतनी कहानी समझ में आई कि नहीं आई? ठीक है, अब देखो बच्चों ये हटा देता हूं, समझ गए ना आप लोग। देखो बस इसको अब लिमिट पुट करो और आंसर आ जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा चार बटे तीन, यहाँ कितना हुआ माइनस वन अपॉन टू, कितना आया इधर t minus one, कितनी हुई इसकी पावर फोर अपॉन थ्री। अच्छा वही चीज इधर भी होगी फोर अपॉन थ्री, तो ये थ्री ऊपर भेज दें, ठीक है, और इसकी लिमिट कितनी है वन से नाइन टू वन, ठीक। अब देखो ये थ्री ऊपर आ जाएगा तो ऐसे हो जाएगा थ्री अपॉन टू, और इस फोर को मैं बाहर कर ले रहा हूँ ऐसे, समझ में आया ना इधर। तो ये कितना हो गया फोर टू ज़ा एट। अब जो बचा उसमें अप्लाई कर दो, t minus one इसकी पावर है फोर अपॉन थ्री, लिमिट कितनी है नाइन से वन। अब t की जगह एक बार वन लिखो एक बार नाइन लिखो तो सॉल्व हो जाएगा ये। तो minus three upon eight, t की जगह एक बार लिखा मैंने वन, तो वन माइनस वन ऐसे लिखूंगा ना, वन माइनस वन इसकी पावर फोर अपॉन थ्री, फिर माइनस t की जगह लिखा मैंने नाइन, तो nine minus one eight, eight की पावर फोर अपॉन थ्री, तो ये तो जीरो हो गया, ये पूरा पार्ट जीरो, तो कितना आया थ्री अपॉन एट माइनस, देखो एट को ऐसे लिख सकते हैं टू की पावर थ्री, और ये ऐसे हो गया फोर अपॉन थ्री, तो थ्री से थ्री खत्म, ठीक है, हटाए इसको। अब देखो जो बचा उसको लिखो आंसर कितना आया, ये ये हो गया minus three upon eight into minus two की पावर फोर, यही तो बचा ना। तो ये माइनस माइनस तो प्लस बन गया थ्री, और टू की पावर फोर मतलब सोलह अपॉन एट, तो एट से काट दिया, एट टू ज़ा सिक्सटीन, तो ये कितना आया सिक्स। तो इसका आंसर क्या हो गया दोस्तों, सिक्स हो गया। ठीक, आपका कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए।
अब बच्चों क्वेश्चन नंबर टेन देखो, लास्ट क्वेश्चन है इसका, ठीक है। देखो इसमें क्या है, देखो उन्होंने कहा है if F x बराबर, ये पूरा का पूरा इन्होंने क्या बोल दिया है, एफ एक्स बोल दिया है, एफ एक्स इतना है, तो कह रहा है बताओ एफ डैश एक्स, मतलब एफ डैश का मतलब derivative, f dash x d by d x निकालना है हमें। तो पहले देखो ये एफ एक्स दिया है, इस एफ एक्स को, इस फंक्शन को थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं, जो लास्ट में आएगा उसका डी बाई डी एक्स कर देंगे, क्योंकि डी बाई डी एक्स ही तो पूछा है, ठीक है। देखो तो सबसे पहले देखो इसको सॉल्व कैसे करेंगे। इसमें देखो integration by parts, product rule लग रहा है, ये फर्स्ट फंक्शन है, ये सेकंड फंक्शन है, ठीक। तो क्या बनेगा, फार्मूला क्या होता था, first function integration of second function, है ना, first function integration of second function, फिर minus d by d x, तो यहां हो जाएगा d by d t of first function integration of second function, और इस पूरे का होल integration ऐसे हो जाएगा, बोलो, ठीक है। और लिमिट कितनी है, जीरो से x, zero से x, zero से x, ठीक। अब साइन t का integration माइनस कॉस t, तो ऐसे हो गया minus cos t minus cos t, और ये t तो पहले से ही है तो इसको एज it is छोड़ दो आप, और इसकी लिमिट भी लिख दो। लिमिट कितनी हो गई, लिमिट हो गई जीरो से x minus, यहां पे आओ देखो d by d t t का वन होगा, क्योंकि x का क्या होता है वन ही तो होता है, तो वन, और इसका क्या आ जाएगा वापस cos t, फिर dt, ठीक है दोस्त। और इसकी लिमिट भी लिख दो, लिमिट कितनी है जीरो से x। ये समझ में आया ना, t का तो वन हो गया और वन से इसको मल्टीप्लाई करोगे तो भी वन ही मिलेगा, तो ये माइनस माइनस प्लस हो गया, ठीक है। चलो अब इसको और सॉल्व कर लो, तो minus t cos t, limit कितनी है जीरो से x, plus cos t का integration साइन t, तो ये कितना आ गया साइन t, और इसकी भी लिमिट कितनी है जीरो से x, ठीक है। तो बस अब यार लिमिट पुट करो फिर सॉल्व करते हैं। तो एक बार x t की जगह पे x लिखो, एक बार जीरो लिखो। यहाँ पे देखो t की जगह पे x लिखूंगा तो कितना आ जाएगा माइनस x cos x, ऐसे आएगा, ठीक। अच्छा उसके बाद में जीरो लिखोगे तो जीरो से तो ये पूरा पार्ट जीरो हो जाएगा, ऐसे तो लिखोगे माइनस जीरो कॉस जीरो तो पूरा जीरो हो जाएगा, तो जीरो लिखो ना लिखो क्या फर्क पड़ता है, समझ गया ना। ये आया माइनस एक्स कॉस एक्स, ठीक, प्लस यहाँ पे आते हैं, यहाँ भी t की जगह पे x लिख दो तो ऐसे हो जाएगा साइन x, और फिर साइन जीरो लिखोगे तो जीरो ही रहेगा। तो ये हमारा एफ एक्स आया, क्योंकि ये क्या चल रहा था स्टार्टिंग में, एफ एक्स चल रहा था, एफ एक्स है ना दोस्त, ये एफ एक्स चल रहा था हमारा।
ठीक, एफ एक्स सही है, तो ये हमारा एफ एक्स आ गया। F x is equal to minus x cos x plus sine x, ठीक है। अच्छा, इसने लास्ट में क्या पूछा है, एफ डैश एक्स बताओ, मतलब इसका डी बाई डी एक्स बताओ। तो यार डी बाई डी एक्स कर लेते हैं, इसमें क्या दिक्कत है। तो इसका डी बाई डी एक्स करोगे तो ऐसे हो जाएगा एफ डैश एक्स। देखो इसमें लग रहा है प्रोडक्ट रूल, यहाँ पे देखो प्रोडक्ट रूल, इस माइनस को आप ऐसे बाहर रखो तो क्या होता था, first function d by d x second function, तो कॉस का क्या हो जाएगा माइनस साइन एक्स, और फिर second function d by d x first function, तो x का कितना हो जाता था वन, और ये प्लस साइन एक्स, तो साइन एक्स का d by d x cos x, ऐसे हो गया। ठीक है, इतनी कहानी तो समझ में आ गई होगी। ठीक है, चलो इसको हटा देता हूं, ये समझ में आया ना, यहाँ पे इसको हटा देते हैं। अब देखो जो बचा इसको यहाँ पर लिख लो, वही आंसर। तो कितना हो गया ये एफ डैश एक्स बराबर minus minus x sine x plus cos x और प्लस कॉस एक्स, ठीक है, प्लस कॉस एक्स। तो यहां पर देखो इसको अंदर मल्टीप्लाई करो माइनस को, तो ये कितना दे देगा, ये माइनस माइनस हो गया प्लस, तो एक्स साइन एक्स, और ये minus plus minus cos x plus cos x, तो कॉस से कॉस कट गया, तो आंसर कितना आया एफ डैश एक्स हमारा आया एक्स साइन एक्स। ठीक, तो ये हुआ आपका आंसर। चेक करो इसमें ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी। तो बच्चों ये अब आपकी एक्सरसाइज खत्म हो गई। ठीक, बताओ इसमें कोई भी दिक्कत हुई समझने में? मैंने क्या कहा था, बहुत आसान है ये। ठीक है, तो बच्चों अच्छे से प्रैक्टिस करते रहो, सारे फॉर्मूले लर्न कर लो और खूब दिल लगा के पढ़ो। Thank you.